आप वेल्व बीवन वेल्कम बैक टो आबर यूट्वीब चैनल आर इने चापचेस पाइड तो एपुछ रोग दोस्तों एक वार फिर से हमारे यूट्वीब चैनल आर इने स्ट्डी सक्षेसपार्ण पर आप बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों कैसे आप लोग तो जै है जो नाइंत की इंट्रोड़क्शन जिसमें हम लोग पढ़ेंगे मैत की स्लेवस के बारे में ठीक है बच्चो तो आपको हम बताएंगे मैत की इसकी तो अलग स्लेवस होगा अप लोग का श्टूरेंट पूरी बुक का दिया जैसे वोड के जैसे होगा आपको टेंथ में देगा उसी के इस आफसे आपकी आगी तो हमें पूरी सिलेबस की बता रहे हैं पूरी बुक की कौन सा चेप्टर से कितने मांक्स का कुश्चन साथ है क्सuiçãoरण हम लोग् देख रहा है कि कि चेप्टर में हमें क्या पढ़ना है तो सबसे पहले हमारा चेप्टर है वह स्दख़र आपको बंबर देखो पहले और और टो बता द test का हमारा number system है वो 8 number कहा है number system में क्या आगा chapter 1 गए ठीक है chapter number 1 जै गगुआ आगा algebra में हमारा बच्चो 17 मास्का जिसमें 2 चेप्टर है एक chapter number 2 polynomial और एक chapter number 4 linear equation to variable okay students फिर coordinate geometry जो हमारा chapter number 3 है जो 4 मास्क चायगा एक यह तर्ड मास्क आएगा जिमेत्री के अंदर बच्चों हमारा फाइब से लेकर के टोटल एड तक चप्टर फाइवन तक है ठीक है जिसमें हमें पहला जो एक्विलेड डिवीजें एक्विलेड जिमेटरी ठीक है जो हमारे एक्जाम नेशन पॉइंट के विवस्पॉर्टिन न स्ट्रक्शन है फिर हम लोग को है में सुरेशन 13 मार्स गेंटरी सब्सक्ति गार्णार इसमें थेलों भी आते हैं और में बत्चों 13 मास का है मैंने सुरेशन के इंदर दो चेप्टर एक तो एरिया निकालना area of triangle यानि कि heroes formula से area of trap GM हो गया ठीक है फिर यह सब में निकालना होगा और पटर दिन जो है वल्म है तब है यानि कि वाल्म आफ क्यूब के बारे में पढ़ना है हमें क्यूब के बारे में पढ़ना है तोटल सर्प उसके बाद इसी का सफेर है रहा है बच्चो यह हो गया सबका वॉलम टोटल सर्फेस रिया क्ल्सरफेस सड़िया अस्टाल सर्फेस सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है कि रेशनल नंबर के बारे में सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है कि रेशनल नंबर के बारे में सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है बच्चो रेशनल नंबर क्या होता है बच्चो रेशनल नंबर क्या होता है बच्चो रेशनल नंबर क्या हो सबसे पहले हम लोग कम पोज यह माल लिए सबसे पहले क्या हो यह होता है होल नंबर जो होता है बच्चो ठीक है यह सबसे पहले नेचरल नंबर हो गया नेचरल नंबर क्या होता है कि जितने भी रिएनम और हो अफ्रेंट अभी हो लंबर हो सकता है जी तक टेखो बश्योगन अप्रेंट मेद बार्फार इंधर हो अभड़ा सकता इक ज्ट्रबाऄर की अच्छाव इंदर वालगन होगा के अच्छाने के मितलब चुडेंट्स 1 2 3 4 ये टिनीच्रोल नंब्र हो गया अरहा पच्छवर सं में तो यह एक होल नंब्र भी हो सकता यान कि जितने भी अंदर है यह होगा बट होल नंब्र जो है वो क्या आता जिरो सा बच्चो तर्मिनेटिंग डेसिमल और नन टर्मिनेटिंग डेसिमल के बारे में क्या पढ़ना है बच्चो तर्मिनेटिंग डेसिमल तोब तंटरेशनल कुछ इंडि मेडियम क obey रभव हमार्या सांख्या संढ़नें प्रेमे संख्या के बारहरां प्राकृति में प्राकृति २कीन संख्या प्राकृति के कांतानव रिति आरा समय बच्छों समय तरह से इसकी पढ़ना है तो जो है तरमिटिंग डेसिमल होता क्या बच्छों कर जा कहिंग जब डिभाइड करेंगा जो थर्मिनेट मतलब खत्म हो जाना कहिंग जा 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 जिसी 0 जारे कियो तर्मिनेटेंग याना कि यात्रहूट को तो लिखाता यहां कि आत्रह यहां समाघ्थ होची ज़या आग d Als नमर को रिपीट करती रहेगा और एक नन टर्मिनेटिंग नन डूलग नंबर जो है रिपीट करती रहेगा लिखने कराऊच के लिखे नंगी सृचती लिखे देल से लिखें करें लिफोसर से नंपरünd भक्रणीट हुर्ण का नं तरमिटिंग की सौट फ़र्म में लिखे लिखें हैं रिपीटिंग तो जैसे 01-куюंट师 वई रिपीट कर तो इस तरह से लिख सकते हैं हैसे रेकरिंग हो जो बार बार वही नम्मा रिपीट कर रहा एग में रिपीटिंग और नूल टर्मिनेटिंग नूल-जीड में रिपीटिंग यह होगा बत्चों वह इस तरह से रहागा जो नन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा यह हमेंसा इरेशनल नंबर होता है आई यार हम सॉट में लिख रहा है भी हम जब चप्टर कराएंगे तो हम लोग विल्कुल एक्स्प्लेंस से पढ़ाएंगे आरा बच्चों सब्सक्राइब हमें फर्स चप्टर में फिर बतान पर दो पहला जो छप्टर में आपका बच्चोन अन्दर दो चप्टर आई एक तोचप्टर आएगा और एक च Minnie nossos parcurs क lord इने और दो हमें पढ़ना में है okay students, polynomials के बारे में मैं देखू क्या पढ़ना बच्चो, बिल्कुल हम basics से पढ़ाएंगे, इसमें जब हम बताएंगे, polynomials होता है, types of polynomial, एक तो जो है degree के इसा, polynomials में इसके पहले हम लोग पढ़ाएंगे constant के बारे में, variable के बारे में, फिर पढ़ाएंगे coefficient of polynomials, फिर हम लोग प coefficient of polynomials क्या होता है, जो भी उसके आगे, जैसे x square, plus 2x, यहाँ पर x square का coefficient कुछ नहीं, तो 1 होगा, 2x, एनके x का coefficient plus 2 होगा, और बच्चों संज में, हम लोग कर ये पढ़ना है, after देन उसके बाद हम लोग पढ़ाएंगे, types of polynomials, तो polynomials को हम लोग जो types में classification कर रखे हैं, एक त जिसका 2 term होगा, bionomials, जिसका 3 term होगा, triomials, इसी तरह से हम लोग degree के हिसाफ से पढ़ाएंगे, जिसकी degree 1 हो, वो क्या होता है, linear polynomials, जिसका degree 2 हो, क्या quadratic polynomial, जिसका degree 3 हो, cubic polynomials, and more than उसके 100, और दो ये दो से जादा term बालक हम लोग polynomials बोलते हैं, और students समल में, फिर हम लोग पढ़ना है, remainder theorem पढ़ना है, आरा बच्चों समय, और उसके बाद, जो most important exercise जो इसका है 2.5 जिसमें हमें formula पढ़ना है, हम formula का वीडियो हम बना रखे है, आप वहां से आप देख सकते हैं, कि हम क्या है, कांसा, कांसा important formula आपको, जो वीडियो के लिंक हम लोग नीचे description box में provide क करेंगे, ठीक है बच्चों, तो आप लोग वहां से देख सकते हैं, कि formula कांसा में formula पढ़ना है, उसके बेस पर क्या exercise का questions होगा करेंगे, 2.5 जो exercise है students, वो बहुत important है, उससे हमारा 17 नमबर का total algebra आ रहा है, तो उससे 8 या 9 नमबर का उसी से आएगा, 8 या 9, 10 नमबर का उसी स से बाकी में में फीरें, तो यह हमारा chapter 2 था students, आप तर इसमें हमारा chapter 4 में जो है linear equation 2 variable हम लोग इसमें जो है, आप इसका ज्यादा 10 में explain पढ़ेंगे, आप यहाँ पर उनली से graph से related पढ़ेंगे, जो भी यह graph से related पढ़ना है, और यह chapter, coordinate the material यह आपको तो उन्हों को relate करके बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगा, इसमें दिया होता है कि यह x है, यह y dash है, यह x y, इधर x dash, इधर y dash, तो इस पर आपको क्या होगा, ग्राप पे value पूट करना होगा, मारा लोग को एक equation दे दिया, आपको x plus y is equal to 4, यहाँ से आप x की किसी भी एक का value निकाल सकते हो, इस तरह से, okay students, तो हमारा यह था है, यह जो हमें पढ़ना है, इसे के बारे में, अब कोई point दिया होगा हो, कौंसा coordinate, कौंसा, कौंसा coordinate में आएगा, first quadrant में, second quadrant में, third quadrant में, उस पे value represent करना, value दिया होगा, उसे बताना होगा, ठीक है, फिर आपको कुछ statement का questions आएगा, आप उस 10 rupees, and after then, per kilometer, इतना, तो then find the, इसे graph पे represent करना, find the value of total fare of the, if you covered 50 kilometer, 30 kilometer, इस तरह से आ सकता है, okay students, तो यह question दिया होगा, ठीक है, और यह बोल दिया कि राम और साम किसी relief fund में मिला के 100 rupees जमा करते है, तो क्या होगा, इसका equation बना, यह आ सकता है, value दिया होगा, एक सर्वाइक है, उ तो आपको 3rd chapter में पढ़ना, coordinate geometry, जो है students, जो है 3rd chapter में पढ़ना, chapter number 3 में जो है, जो है यह, जो मतारत है भी 4 numbers क्या आएगा, यहाँ पे coordinate geometry, coordinate geometry, students, okay students, coordinate geometry, जो है इसके अंदर आपको पढ़ना है, सबसे पहले introduction of graph के बारे में आप लोग पढ़ाएगे, graph ऐसा क्या होता है, coordinate क क्या आएगा, ठीक है, 1st quadrant, 2nd quadrant, सार इसके बारे में जब chapter पढ़ेंगे, students, बिल्कूल explain में, detail में बिल्कूल पढ़ेंगे, ठीक है, आभी थम्हाँ आपको clue दे रहे कि क्या क्या आपको पढ़ना है, ठीक है, तो इस तरह से हम लोग 4 chapter, हमारा जो chapter number 4 था, यह था, उसके बा chapter 5 जो है, equivalent geometry, जो की हमारा syllabus के लिए नहीं है, हम लोग इसे नहीं पढ़ेंगे, chapter 5, में जो हमारा chapter 6 से स्टार्ट है, lines and angles, lines and angles, आरा students समझ में, lines and angles में हमें क्या पढ़ना है, types of parallel lines के बारे में पढ़ना है, transversal क्या होता है, intercepting lines, vertical or posit angles इसके बारे में पढ़ेंगे, फिर हम ल एंगल को छे टास्ट में classification कर रखे है, ठीक है, पहले क्या होगा, जो एंगल 0 or 90 के बीच में होगा, acute angle, 90 degree होगा, right angle, 90 or 180 के बीच में होगा, obtuse angle, फिर जिसकी value 180 degree ही होगा, वो क्या होगा, straight angle, फिर more than 180 but less than 360, arcal reflex angle, and after then complete angle होता, जिसकी value 360 degree था, यह degree के बेस पर पढ़ेंगे, फिर हम pairs के base भी पढ़ेंगे, दो एंगल का base, जब 2 एंगल का sum 90 degree होगा, complementary angle होता है, जब 2 एंगल का sum 180 degree होगा, जब 2 एंगल का sum 180 degree होगा, इंदी में से पुर्ण कोर, sum पुर्ण कोर बोलते है, okay students, फिर इस तरह से, आगे जो है, हम लोग पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग vertical एंगल का pair पढ़ेंगे, linear pairs of angle पढ़ेंगे, sum of linear pairs of angle का आओ तरह 180 degree पढ़ेंगे, आर शुडेंट तो यह हमारा अतर पढ़ना, ऐसी के base हम फिर parallel lines के बारें पढ़ेंगे, बिल्कुल explain से बताएंगे, corresponding angle, vertical एंगल, corresponding angle, alternate interior angle, pair of, फिर उसके बाद हो जागा, alternate interior angles, pair of consecutive interior angles, ठीक बच्चों हम लोग यह पूरी explain पढ़ना, तो यह पहले lines हमारे लिंप्रेंट है, आप लोग 7th class में भी पढ़ेंगे, after then हमारा जो आता है chapter 7, 6 के बाद बच्चों, chapter 7 में जो है triangle के बारें में हम लोग पढ़ेंगे, chapter 7 में जो है बच्चों, हम लोग किसके बारें पढ़ें जो किसमें important है, इसमें 2-3 theorems important है, जो सबसे पहले आप लोग 7th में पढ़ेंगे, sum of all angles of triangle भी 180 degree, यान कि किसे भी त्रिभूज का sum का कोन का योग जो है, कितना होता है, बच्चों 180 degree, after then हमें पढ़ना है, exterior angle is equal to the sum of opposite interior angle, यान कि जो कोई भी एक triangle है, उसका एक side को हम produce करते है, तो उसका जो exterior angle होगा, वो किसके equal होगा, sum of all positive interior angles का equal होगा, okay students, तहीं हमें पढ़ना था, after then हम लोग पढ़ेंगे उसके बाद, after then हम लोग पढ़ेंगे, triangles में होगया, फिर C के बाद हम लोग पढ़ेंगे C, और आगे इसके में और theorem है, फिर, जो हम लोग पढ़ेंगे, इस chapter 8 जो है बच्चो, chapter 8 जो है, वो हमारा quadrilaterals है, quadrilaterals के हमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, quadrilaterals में हमें देखो बहुस सारा theorem सह, उससे पहले हम लोग types of quadrilaterals पढ़ेंगे, तो आप लोग 8 class में पढ़ेंगे, अगो जो अच्छे से पढ़ेंगे होगे, और जो हम कुछ students को importance है, theorem important क्या क्या है, कुछ square का theorem है, कुछ इस तरह से है, जो हमारे लिए बहुत importance है, और हमें करना है, हम पूरी theorem एक एक रखेंगे, आपको पढ़ाएंगे, कि जब एक quadrilaterals की, quadrilaterals की diagonal है, आपस में intersect करता है, 90 डिगरी पे, तो इस तरह से हम लोग पढ़ेंगे, जब दो एक पैलोग्राम है, जो आपस उसकी diagonal जो है, इंटरसेक करेगा, क्वली बास चेक करेगा, तो एक rectangle हो जाए, उसका midpoint से जो बन रहा है, हम पूरी explain करते हैं, जो हम लोग एट चेप्टर में हम पढ़ना है, चेप्टर नम्मर नाइन में जो है, बच्चो है, इसी का हम लोग फिर area पढ़ेंगे, quadrilator of area related to triangle, ठीक हमें हमें 2-3 theorem है, ठीक हमें midpoint theorem पढ़ना है, जो की बहुत important है, examination point of view से, आपका या तो एक्जाम हो या जो भी है, उसके examination point of view से हमारा लिए बहुत important है, ठीक है, जब midpoint theorem होता क्या, midpoint theorem क्या होता, कि 2 triangle, किसी भी एक triangle में उसकी जो एक सा परचे, देखों, यहाँ पर हम रफ डाइग्राम बना देते हैं, जैसे माल लो, ABC एक triangle है, D और E, जो है midpoint है side AB और DE पर, हमें पूरूब करना, जो यहाँ हाँ से line जो जो जोड़ेगा, वो तीसरे side का parallel हो और half हो, यानि कि हमें पूरूब करके यही लाना होता है, कि DE जो है ठीक है, midpoint theorem, उसके बाद converse midpoint theorem, फिर और इसमें हमें पढ़ना है, कि दो triangle, जब पहले तो हम लोग पहलोग्राम के बारें पढ़ेंगे, two triangles are on the two parallelograms, are on the same base, and between same parallel lines are equal in area, यानि कि दो parallelogram, यानि कि दो अगर जो समानतर चत्रवू, जब एक ही अधार, और एक ही शमानतर रेख के बीच में हो, तो दोनों का चत्रवल बराबर हो, हमें ये पढ़ना है, फिर इसमें हमें question आता है, कि एक parallelogram और एक triangle, एक ही बेस, और एक ही parallel line के बीच में है, तो जो area of triangle होता है, वो half होता area of parallelogram का, ठीक है बच्चों, फिर और जो हमें theorem पढ़ना है, फिर जो और theorem पढ़न है, 10 chapter जो है बच्चो, chapter 9 के बाद जो हमारा chapter 10 पढ़ना है, वो है circle, circle भी हमें examination point of view से बहुत important है, और इसकी जो last exercise से बहुत सारा questions आता है, इसमें, बहुत जादा theorem भी है students, जो हम लोग पढ़ेंगे, chapter number 10 जो है students, यह हमारा क्या है, circle, circle के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, circle क सबसे पहले हम इसमें पढ़ेंगे, इसकी प्रोपर्टिज क्या होता है, tangent क्या होती है, second क्या होता है, sector क्या होती है, minor sector, major sector, arc, minor, arc, major, arc, tangent, यह पढ़ेंगे, फिर हम लोग पढ़ेंगे, कि जब कोई दो radius, जो equal, एक ही, chord से, दो radius बना रहा है, circle का, दो equal radius, जैसे हमें, theorem में कि दो equal chord से, दो equal chord है, मालो एक यह और यह इस तरह से भी हम diagram बना सकते हैं, आप इस तरह से भी बना सकते हो, ठीक है, यह जो है, circle का equal chord है, यहां से जो angle बना रहा है, suspended at the center are equal, जब ठीक है, इस तरह से हम लोग को theorem पढ़ना है, हम लोग जब circle कराएंगे, तो उसमें बहुत ही पढ़ाएंगे, आप जो chapter 10 के बाद आता है, 10 के बाद 11 chapter, 11 chapter जो है हमारा construction का है, जो का आप लोग को पता है, construction में, construction से देखो बच्चों, दो तीन question fix है, कि इससे आना या आना, इससे इलावा कहीं बाहर से नहीं आता है, construction, जो हमारा 11 chapters है, बच्चों, यह construction, देखो अभी इससे ले करके 11 तक, तो 5 chapters हम बोले, examination point of vision important नहीं है, तो 6 chapters आपको important है, line side angle, triangle, quadrilator, area related to quadrilator, ठीक है, उसके बाद circle, आउसके बाद construction, construction में तो हमें first chapter दो, दो exercise है, 11.1 and 11.2, 11.1 में जो है, बच्चों, हम लोग का बनाना है, perpendicular line बनाना है, ठीक है, उसके बाद लाइंस को angle को इस तरह से, जो हमारा examination point of vision है, जो 11.2 होगा, उसमें हमें, दो side of triangle दी होगा, greater than third side, दो side को add करके इतना plus यह आता है, इस तरह से हमें करना है, और बहुत सारे theorem, उसके example एक है, question 4 यह, third 4 जो है, वो some important है, ठीक है, बच्चों, चार नमबर का इससे questions, पूरे देखो, जब 28 नम चार से 5 छे नमबर आजाएंगे, सर करबाकी theorem पे हमारा 8 से 9 नमबर theorem पे आएगा, तो 8-4-12 नमबर ऐसे इस तरह से तरह से तरह से तरह से, बाकी lines and angles हम लोग पढ़ाएंगे इस तरह से, बिल्कुल मैं, 28 में, 28 आप 28 लाना है, ठीक है, पूरे एक्जामी, इस तरह से हम लो हम लोग चेप्टर 12 पढ़ाएंगे, चेप्टर 12 जो है, एरिया, रिलेटेटेट टू ट्रेंगल, ठीक है, यानकि हम लोग इससे बोल सकते हिरोस फॉर्मूला सीथा, हिरोस फॉर्मूला पढ़ना है, चेप्टर का नाम है, हिरोस फॉर्मूला पे, हिरोस फॉर्मूला पे ह सबसे पहले हम लोग सेमी पेरिमेंटर निकालते हैं a प्लस b प्लस c अपन टू अप्टर देन हम लोग यहां से एरिया निकालने का फॉर्मूला अप्लाय करेंगे अंडर रूट से इन्टू स-a इन्टू स-b स-c अब टेसर निहां से हम लोग निकाल लेंगे ठीक है यह हमारा चप्टर 12 में पढ़ना था उसके बाद इससे आगा है ट्रयब्यम का भी अधिया निकालना कंभाईन फिगर और रहत उसे हम ट्रेंगल में करके बने आएंगे तो इस तरह से बह पढ़न्ग फिर जो मारा में चैप्टर क् सब्सक्राइब एक चेप्टर चुपूची करण चलों में चेप्टर इयुख頭 पहलों कि अगा播 लुटहब्स उर्पनाद सफेस्पेषी आइन एक सबस्क्राइब वालम रास दो जोन सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब एंड वॉलूम ठीक है यहां जो हम जो सब सारे सारे ठीडी डियागरम पढ़ेंगे वॉलूम पता आप लोग को 3D में निकालते हैं 2D का हम वीडियो भी इस पे बना चेके थे 2D का फॉर्मूला 3D का फॉर्मूला निकालने लिए इसमें हम लोग पढ़ेंगे क्यूब के बार हो गया अस्फेर और उसके बाद क्या होगा है यह जो है सब को हम तिन तिन चीज़ पर निकालेंगे सबसे पहले वॉलूम फिर सीए से कर्व सार्फेस एरिया और टीए से यहां पर हमारे लिए एक कोश्चन में बहुत सारे बच्चे हो जाते कि सर हम यह कौन सो फॉर्मूल तो हम उसके से में वॉलूम का युच करते हैं कर्व सर्फेस एरिया मतलब जो हमें यहां खड़े था हमें चारो साइड गुन जाएंगे जो हमें दिख रहा हमारा यह रूम हो गया तो हम इसकी सिर्फ चारो दिवाल की एकर जो निकालना है धान से ची शी समझना फोर्मूल अब जब total surface area हम हमेसा उपर और नीचे दोनों include हो जाता है कभी कभी question में यह दे देता कि हम एक दिवाल के चारो साइड दिवाल और उसकी ceiling को हम print करना है तो इसकी हमें area निकाल तो क्या करेंगे इस case में देखा आप बच्चों क्या पहले तो चारो दिवाल होगा और शिलिंग क्या होगा रेक्टेंगल सप्में होगा area of rectangle कहीं कई बच्चों बोलते कि हमें फॉर्मूला दिया होया गिला थे नहीं अब दिमाग थोड़ा यूज कर जब दोनों सब्द पूरा बंद होगा तब टोटल सफिशर्या का फॉर्मूला करेंगे कर सप्चों करेंगे और और कर बाखी फॉर्मूला आपको हर एक में तीन-तीन फॉर्मूला याद करना बिल्कुल मज़े से हम लोग पढ़ेंगों कोई दिक्कत नहीं है तो यह तो हम पर यहां पर रफ कर रहें चप्टर चलो इधर लिख देते हो के स्टेटर नमर 14 जो है 14 में हमें पढ़ना है statics के बारे में statics में हम लोग क्या पढ़ाएंगे बच्चो सबसे पहले तो हम लोग पढ़ाएंगे किसी भी चीज़ का frequency distribution निकालना टेबल बनाने के लिए और इसमें पढ़ाएंगे pictograph pictograph histogram यह सब के बारे में पढ़ना उसको जो लास्ट एक साइज है इस पर में ग्राप पे बहलुआए निकालने के लिए histogram बनाना प्रिक्टो ग्राफ बनाना तो हम लोग करें कि बाद में जो हमें मीन मेडियन मोड के बारे में पढ़ना है आप लोग 7 में पढ़ाएंगे मीन क्या होता है मेडियन क्या होगा मोड उसके बेस पर questions आगा बहु करेंगा आरब चो समझे 14 चैप्टर क्या पढ़ना था आटा देन हम लोग जो है probability पढ़ेंगे 15 चैप्टर चांस हो गया किसी भी काम और हो जम कोई भी काम 100% स्वेर है कि काम होगा तो हापे संभावना कुछ है नहीं तो जीरो हो गया अगर जो हम बोले कि किसी काम समझाने का 50-50 है तो इस तरह से 50 हो जागा अगर जो हमेशा यह धानक ना जो probability of event हो ता sure event plus not दोनों का सम हमेशा 0 को क्यों से बहुत बंता है ठीक है दो थीन को से बनेगा तो हम लोग इस तरह से करेंगे यह थी है हमारी पूरी नाइंत की स्लेबस मैथ में आप लोग को बता दी आग तो दिमाग से तेंसन उतर गया हुआ कि हमें क्या-क्या मैथ में पढ़ना था और किस तरह से पढ़ना उकके च्टेन्स काइब कर देते आज नंबर में मुआ अप लोग को दुबारा से रिविजेशन करा देते है जो नंबर में कहीं ब्ला पढ़ना थाал गाय सम्नबर 17S त smokesि जिसमे हमें chapter 2 2022 सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद जो था बच्चो ट्रेंगल था उसके बाद 7 के बाद 8 चेप्टर था बच्चो वह क्वाइड लेटर्स के बार में पढ़ना था उसके बाद 9 में जो था एरिया और 10 में सब्सक्राइब करें में सब्सक्राइब करें जो जाता है जो निकालेंगे अरी के बाद सब्सक्राइब करते होंगे कि आप लोग को बिल्कुल अच्छे तरह से समझ में आ गया होगा कि हमें क्या उसा चेप्टर कितने मांक्स का रहा किस चेप्टर से हमें ज्यादा देना किस तरह से करना करें तो आप ज्यादा ज्यादा लोग में शेर करें इसका बेनीफिट ले सके ठेक है बच्चो और आप इसके अलाब ले और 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 आप से बैठ के ठाखें कोई कोई दिक्कत झाल झाल